Welcome respected participants, आज के सोलहवें दिन में आपका स्वागत है। हमारी हेल्थ, हमारी तंदुरुस्ती हमारे ही हाथों में है। क्या आपको पता है? क्या आप मानते हो? अगर एग्री हो तो अभी नीचे कमेंट करके यस लिखिए। देखिए, हमारा यह शरीर केवल हेल्दी रहने के लिए ही बना है। ये तो हमारी लाइफस्टाइल और हमारी थिंकिंग प्रोसेस, विचार प्रक्रिया यानी नेगेटिविटी के कारण ही हम बीमार होते हैं। आजकल सभी को कोई ना कोई स्वास्थ्य की समस्या होने लगी है और अगर आप अपने शरीर और मन दोनों को संपूर्ण स्वस्थ रखना चाहते हो तो गारंटेड इलाज है कृतज्ञता की अभिव्यक्ति। जी हाँ, attitude of gratitude. हम हमारी इच्छा से भी हेल्दी रह सकते हैं। द सीक्रेट की वेबसाइट पर कृतज्ञता के कारण हुए अनेक स्वास्थ्य संबंधी चमत्कारों का उल्लेख है। इस वेबसाइट पे जाकर आप पढ़ सकते हो W W W the secret dot T V stories. कृतज्ञता की चमत्कारिक शक्ति तन और मन की तंदुरुस्ती बढ़ाती है, हमको बीमारी से बीमारी से भी खड़ा कर देती है। देखिए, जब हम बीमार होते हैं तब हमारे मन में डर सा बैठ जाता है, हाय हाय मुझे क्या हो गया, मैं अच्छा हो पाऊंगा कि नहीं। ऐसी नेगेटिव विचारधारा चालू हो जाती है। उसके कारण क्या होता है कि हमारी हेल्थ पर उल्टी असर होती है। हमारे सबकॉन्शियस माइंड में भी नेगेटिविटी भरती जाती है और आपका सबकॉन्शियस माइंड तो आपका सेवक है। आप जो बोलेंगे, जो सोचेंगे, वही वह करता है। सबकॉन्शियस माइंड क्या है, कैसे काम करता है, कैसे हम उसे अपने वश में कर सकते हैं, ये सब जानने के लिए ऊपर आई लिंक पे क्लिक कीजिए। डिस्क्रिप्शन से भी आप वीडियो देख सकोगे। The power of your subconscious mind. तो हम बात कर रहे थे आपके सबकॉन्शियस माइंड में जो जाएगा वही हकीकत बनता है। इसलिए जब भी थोड़े भी बीमार हो जाए तो प्रयत्न से सकारात्मक सोचिए, फोर्सफुली पॉजिटिव थिंकिंग करिए और कृतज्ञता व्यक्त कीजिए। इस पृथ्वी पर ज़्यादातर लोगों को खुद के शरीर के लिए, आकार, रंग रूप के लिए फरियाद होती है। जो मोटे हैं उसे पतला होना है, जो पतले हैं उसे मोटा होना है, लंबे को नाटा, नाटे को लंबा होना है, गोरी लड़की को टैन होना है और काली स्किन वाली को गोरा होना है। ऐसी सतत असंतोष की भावना जादू के प्रवाह को स्लो या रोक देती है। फरियाद से ही आपको जो चाहिए वो नहीं मिल पाता है। आपके शरीर के लिए या कोई अंग के लिए आपको अगर फरियाद रहती है तो आकर्षण के सिद्धांत, लॉ ऑफ अट्रैक्शन के अनुसार फरियादें बढ़ेगी, छोटे प्रॉब्लम बड़े बनेंगे। इतना याद रखना कि शरीर के दिखावे के लिए फरियाद करके आप अपने ही पैर पे कुल्हाड़ी मारते हो। आज का हमारा अभ्यास लेसन आपकी तंदुरुस्त और मूड, तंदुरुस्ती और मूड में पॉजिटिव चेंज अवश्य लाएगा। आज के लेसन को हम तीन फेज में करेंगे।
फ़ेज़ वन, आपकी भूतकाल की तंदुरुस्ती, योर पास्ट हेल्थ। आप सोचिए कि आप जब छोटे थे तब बचपन में कितने हेल्दी रहते थे, जोरदार भागा दौड़ी धमाल मस्ती करते करते आप बड़े हुए हैं। बड़े होने के बाद भी आपकी हेल्थ ने तो आपका साथ दिया ही है, तो नेगेटिव बातें नहीं सोचते हुए अभी तक आपको ऐसी तीन घटनाएँ याद करनी है जब आप बहुत ज़्यादा सुखी हुए हो, खुश हुए हो। उसे याद करके magical words thank you, thank you, thank you बोलिए और सच्चे मन से आभार मानिए। अब फ़ेज़ टू, वर्तमान की तंदुरुस्ती, प्रेजेंट हेल्थ। आज के दिन में हम कितने तंदुरुस्त हैं। हमारे हाथ, पैर, दिमाग, आंखें, कान, नाक, लीवर, किडनी, हार्ट, ऐसे कितने ही अंग हमें चलते फिरते रखते हैं। सभी अपना अपना काम कितने अच्छे से करते हैं, उनका भी आभार मानना है। इन सभी अंगों में से पांच अंग ऐसे पसंद कीजिए जो सबसे अच्छा काम कर रहे हैं और एक के बाद एक बारी बारी सभी अंगों का आभार मानिए, thank you कह के कृतज्ञता दिखाइए। अब फेज थ्री, भविष्य की तंदुरुस्ती जो आप चाहते हो। कभी-कभी अपने शरीर के कोई अंग हमें तकलीफ देते होते हैं। किसी के कान वीक होते हैं तो किसी की आंखें, किसी को डायबिटीज तो किसी को किडनी का प्रॉब्लम। पर हमारी मैजिक प्रैक्टिस से इसमें भी सुधार हो सकता है, पर उसके लिए आपको उन सभी अंगों की आदर्श परिस्थिति सोचनी पड़ेगी। जिस भी अंग में तकलीफ है उसके लिए फरियाद या चिंता करने की बजाय आपको वे सभी अच्छे, स्वस्थ, मजबूत, हेल्दी है ऐसा सोचना होगा। विजुअलाइज, कल्पना करनी पड़ेगी और आभार मानना होगा। ऐसी प्रैक्टिस नियमित रोज करने से जरूर आदर्श परिस्थिति की प्राप्ति होगी, हेल्थ अच्छी बनेगी। जब भी कोई बीमारी हो तो उसका चिंता ना करे, आवश्यक दवाएं ले और केवल पॉजिटिव थिंकिंग ही करे और बोले कि हे प्रभु, मेरी अच्छी सेहत के लिए धन्यवाद। ध्यान देना, आपका मन बहुत पावरफुल है, उसे जैसा कहोगे वो वैसा ही करेगा। आपके सबकॉन्शियस माइंड को सदैव सता सकारात्मक खुराक देते रहे। आपके सबकॉन्शियस माइंड में इतनी ताकत है कि वो किसी भी बीमारी से आपको वापस खड़ा कर सकता है, संपूर्ण हेल्दी बना सकता है। आपने प्लेसिबो इफेक्ट के बारे में सुना होगा। प्लेसिबो इफेक्ट एक स्टडी में, एक रिसर्च के अनुसार डॉक्टर अपने पेशेंट को एक्चुअल दवाई की जगह पे शक्कर की गोली, शुगर पिल्स देते हैं, पर पेशेंट को बताते हैं कि ये बहुत ही पावरफुल दवाई है, इसे लेते ही तुम बहुत जल्दी ठीक हो जाओगी। और सरप्राइजिंगली पेशेंट बहुत जल्दी ठीक हो जाता है, क्योंकि डॉक्टर के पॉजिटिव बोलने से पेशेंट के माइंड में भी पॉजिटिव थिंकिंग चालू हो गई और माइंड पावर से वो जल्दी ठीक हो गया।
तो संभल कर रहिए, अपने माइंड को हमेशा सकारात्मक पॉजिटिव फूड ही देना। अब जब भी बीमारियां आए तो तुरंत लॉ ऑफ अट्रैक्शन को याद करना और बीमारी की चिंता या उसके बारे में नेट पे सर्च नहीं करना, नेगेटिव चीज़ें मत पढ़ना, केवल बोलना I am healthy, I am powerful, thanks for the great health. एक मिनट आंखें बंद करके बैठें और शरीर की आदर्श तंदुरुस्ती के बारे में ही सोचें। आंखों के चश्मे या कम सुनाई देना या कोई दर्द सभी भूल जाओ। मन ही मन केवल आदर्श तंदुरुस्ती के बारे में ही सोचे और कृतज्ञता प्रकट कीजिए, तंदुरुस्ती अपने आप आएगी। एक एग्जाम्पल, अगर मैं किडनी का चमत्कार पाना चाहता हूं तो मैं बोलूँगा, मेरी स्वस्थ हेल्दी मजबूत किडनियों के लिए आभार। रोज मेरे शरीर का कचरा मेरे लिए साफ करती है, रात दिन मेरे लिए काम करती है, ऐसी मेरी किडनी तुम्हारा धन्यवाद। आंखों के नंबर बढ़ गए हैं और आंखों का तेज बढ़ाना चाहते हो तो सबसे पहले तो दृष्टि है, उसके लिए आभार प्रकट कीजिए। आपको वजन में कमी या बढ़ोतरी जो भी चाहिए उसको पा लिया है, ऐसी कल्पना खुद के लिए कीजिए और आभार व्यक्त कीजिए। यह क्रिया आप रोज एक या एक से ज़्यादा बार कर सकते हो। ध्यान रखिए, जैसे ही बीमारी के नकारात्मक विचार मन में आए तुरंत उसे पॉजिटिव सोच लाकर दूर कर देना है और हेल्दी अवस्था पा चुके हो ऐसी कल्पना करके धन्यवाद प्रकट करना है। आजमा के देखिए, चमत्कार होगा। कल डे 17 में मिलते हैं मैजिक चेक के साथ। God bless you. Thank you, thank you, thank you.